नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? स्वागत करता हूं नए साल में आप सभी का। मैं आपका गाइड ओजांक और काफी दिनों बाद आपसे मेरी मुलाकात हो रही है और उम्मीद करता हूं कि नए साल पे जो आपके रेजोल्यूशंस हैं वो बहुत ही स्ट्रांग होंगे और वो रेजोल्यूशन आपका लबासना पहुंचने का होना चाहिए, वो सपना जो हमें हमारी मंजिल तक लेकर जाता है। तो जो शुरुआत होती है नए साल की, एक एटमॉस्फेयर होता है, एक ऑरा होता है, एक चारों तरफ लोग अपने आप को परिवर्तित करने के लिए एक प्रतिज्ञाबद्ध होते हैं, उनके अंदर डिटर्मिनेशन होता है। तो ये साल 2023 आपके सपनों का साल होना चाहिए। इस साल आप अपने आप को खुद को बनाने में लगा दो, क्योंकि जो व्यक्ति अपने आप को बनाने में लगाता है वही दुनिया पर एक राज करता है, अपने सपनों को पाता है। तो आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं आज के नए साल की इस पहली लाइव क्लास में, और उम्मीद करूंगा कि ये साल मैं आपके लिए बेहतरीन तोहफे लेकर आ सकूं, आपको लबासना की दुनिया में लेकर जा सकूं और जो आपका ड्रीम है उसको आप पा सकें। इस साल आप एक बेहतरीन इंसान बन के निकलें, सबसे बड़ी चीज जो है वो ये है। और जब मैं बेहतरीन इंसान की बात करता हूं तो आपके अंदर ईक्यू यानी इमोशनल क्वेशेंट होना चाहिए, आप लोगों के प्रति संवेदनशील होने चाहिए, अपने राष्ट्र, अपने समाज, अपने माता पिता और वो सभी लोग जो नीडी हैं और जिनकी आप किसी भी रूप में मदद कर सकते हैं। मदद सिर्फ पैसे से नहीं होती है, मदद इच्छा से होती है, मदद will power से होती है, मदद होती है जब तुम्हारे दिल में किसी के लिए संवेदनशीलता हो। अदरवाइज क्या होता है, जब हमारे अंदर इंसान मर जाता है और जानवर बच जाता है, तो फिर जो दिल्ली का हादसा हुआ जहां पर एक लड़की को 12 किलोमीटर तक घसीटा गया और उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े हो गए, ऐसी वहशियाना हरकत हमारे आसपास समाज में होती है। वो बच्ची किसी के भी घर की हो सकती है। ये मत सोचिएगा कि अगर हम कबूतर की तरह आंख बंद कर लेंगे तो ये हमारे साथ नहीं होगा। ये निर्भया भी किसी की बेटी रही है, गुड़िया भी किसी की बेटी रही है और ये बच्ची भी किसी की बेटी रही है। जिस माँ बाप ने सालों तक उसे पाला, आगे बढ़ाया, अपने सपने उसके साथ झोंक दिए, आज वो इस दुनिया में नहीं है। तो दोस्तों याद रखिएगा, इंसान और जानवर में ज्यादा फर्क नहीं होता, बस जो एक दीवार पैदा होती है वो संवेदनशीलता की दीवार होती है। अगर आप अच्छे इंसान बने रह पाए, आप संवेदनशील बने रह पाए, तो यकीन मानिए सही मामले में कामयाबी आपको मिलेगी। एक ias बनकर भी अगर आप वहशी हो, एक ias बनके भी आप अपने आसपास लोगों को दरिंदगी की नजर से देखते हो, तो फिर इसका कोई मतलब नहीं बनता। आप ज्यादा लीथल, आप ज्यादा खतरनाक हो जाओगे। अगर मेरी बात से इत्तेफाक रखते हो तो मुझे जरूर बताना कि नए साल में क्या खुद को और ज्यादा मुलायम करने, अपने आप को और संवेदनशील करने, अपने अंदर इमोशनल क्वेश्चन लाने के लिए कुछ प्रयास करोगे? कुछ है तुम्हारे इरादे एक बेहतरीन इंसान बनने के लिए? क्योंकि राष्ट्र जो है वो इन्हीं बेहतरीन इंसानों से बनता है। राष्ट्र जनसंख्या नहीं है, राष्ट्र जितने लोगों की संख्या नहीं है। हम कहने को एक अरब चालीस करोड़ भारतीय हैं, एक सड़क पर गाड़ी के नीचे मर जाता है, एक लड़कियों के साथ जो है वो हत्याएं कर रहा है, उनको जो है वो जीने नहीं दे रहा है, तो ये सिर्फ संख्या है, ये पशु हैं जो खुले में घूम रहे हैं। तो हमें संवेदनशील होने की जरूरत है, हमें एक अच्छा इंसान बनने के लिए प्रतिज्ञाबद्ध होने की जरूरत है, और हमारे दिलों में दूसरों के लिए जो एक नरमी है, एक ममता है, वो होना बहुत जरूरी है।
और जरूरी नहीं कि सिर्फ आप पैसे हो तभी आप दूसरों की मदद कर सकें। मदद करने वाला सिर्फ मदद की हाथ बढ़ाता है। एक बूढ़ी महिला को सड़क क्रॉस करा देना, एक छोटी बच्ची को जो तुम्हारे यहाँ नौकर है या आसपास ऐसे बच्चे हैं, वो कूड़ा बीनने वाले बच्चे को थोड़ा सा काखा गागा का भी पाठ पढ़ा देना, एबीसीडी पढ़ा देना, उतना ही बहुत है। तुम्हारी पुरानी किताबें उसके हाथ में दे देना, वो पेंसिल जो अब तुम यूज नहीं करते उसको तुमने फेंक दिया है, वो पेंसिल उसके लिए उसकी जिंदगी का एक चिराग बन सकता है जो उसकी जिंदगी के अंधेरों में उसको रोशनी दे सकता है। ये रोशनी जो होती है ना, बड़ी कामयाब चीज होती है, बड़ी अद्भुत चीज होती है। एक छोटी सी लौ जाने कितने लोगों को जीने का रास्ता दे देती है। सवाल ये नहीं कि तुम्हारे पास साधन कितने हैं, सवाल ये है कि तुम्हारे अंदर वो द्रव कितना है, तुम्हारे अंदर वो इमोशन कितने हैं, जहां पर मिलकर ब्रिक बाय ब्रिक मिलकर हम इस राष्ट्र का निर्माण करते हैं। तो नया साल इसी के लिए, नया साल प्रतिज्ञाओं का साल है, नया साल इरादों का साल है, नया साल दृढ़ प्रतिज्ञा का साल है, जहां पर हम और आप मिलकर एक कदम और सही राष्ट्र निर्माण की तरफ बढ़ाएंगे। हमारे दिलों में जो इरादे हैं उसको हम करके दिखाएंगे। सिर्फ सोचते रहने से संसार बदल नहीं सकता। कर्म प्रधान होना सबसे महत्वपूर्ण चीज है और कर्म करने के लिए पहला कदम तो बढ़ाना ही पड़ेगा। तो बढ़ा दीजिए वो कदम, सोचना किस बात का, और आगे बढ़ जाइए। और जानते हो, वो पहला कदम बढ़ाने से हमारे दिलों में जो अरमान है उसको इस दुनिया में लाने से कौन रोकता है? वो ये रोकता है। चाहे वो परीक्षा हो, चाहे वो सपने हो, अच्छा इंसान बनना हो, कुछ परिवर्तित करना हो, आपके दिलों में भी वो चिंगारी है। मुझसे कई लोगों ने कहा कि सर गलत होते देख रहे हैं लेकिन हम कुछ कर नहीं पा रहे हैं, ये चीज ठीक नहीं हो रही है लेकिन हम इसको सुधार नहीं पा रहे हैं, और उसके अंदर जो है वो हिचकिचाहट एक बहुत बड़ा कारण है। और आज चाहे एग्जाम, चूंकि जनवरी आ गई थी और मैंने कहा था जनवरी आते ही आपके अंदर डरों का एक साम्राज्य पैदा होना शुरू हो जाएगा। किल्विष का वो साम्राज्य जो अंधेरा फैलाएगा, तुम्हारे दिलों में बैठेगा। ये डर हमारी जिंदगी का एक सबसे बड़ा हिस्सा है, जिस डर के साथ हमेशा हम जीते हैं। लेकिन इंसान और जानवर के बीच में यही सबसे बड़ा फर्क है कि इंसान अपने दिमाग, अपनी शिद्दत, अपने अंदर की जो एथिक्स है, अपने अंदर की जो आग है, उससे डर से लड़ता रहता और उसमें जीत पा लेता है। और इंसानियत की पूरी मिसाल, चाहे हम अपनी सभ्यताओं की शुरुआत की बात करें या चाहे आज हम रॉकेट साइंस की बात करें, अगर हम पूरी इंसानियत की इस पूरी जर्नी को देखें तो इंसान हमेशा अपने डर से काबू पाते हुए, अपने उस डर पर जीत पाते हुए ही आज तक यहां पहुंचा है। हर समय हमें डर लगा होगा, जब हमने बल्ब बनाया तब हमें डर लगा होगा, जब हमने हवाई जहाज उड़ाया राइट ब्रदर्स ने तब भी हमें डर लगा होगा, जब हमने कोई चीज नई खोजी, जब दुनिया के सिद्धांतों को हमने अंगूठा दिखाया और एक नई थ्योरी रखी तब भी हमें डर लगा होगा। लेकिन इंसानियत को बदलने वाले लोग अपने डर पे काबू पाना सीख चुके थे। यही कहानी इंसानियत की कहानी है। तो चलिए, आज हमारे सामने एक एग्जाम है जिसे यूपीएससी कहते हैं। यह डर बढ़ना शुरू हो चुका होगा, दिमाग में बहुत सी बातें आनी शुरू हो गई होंगी। तो आज इस डर से लड़ने के मैं आपको चार ऐसे तरीके बताऊंगा जिनको अगर आप डेली अपनी लाइफ में फॉलो करते हैं तो ना सिर्फ ये डर कम होता चला जाएगा, जैसे जैसे आपका डर कम होता जाएगा आपका आत्मविश्वास भी उतनी ही तेजी से बढ़ता जाएगा। तो चलिए अब हम बात करते हैं और आगे चलते हैं इस सफर में।
नए साल में हम क्या नया कर सकते हैं, ये बड़ा जरूरी है। और साथ ही साथ आपको बताता चलूं कि NCERT का एडवांस बैच इस बार जो बच्चे जिस आईडी के साथ निन्यानवे रुपए के बैच में जुड़े उनके लिए तीन हजार नौ सौ निन्यानवे का ये बैच है। और NCERT हमारा बहुत कामयाब, बहुत ताकतवर बैच है, जहां पर एक आपका पूरा माइंडसेट चेंज हो जाता है। तो अगर आप उस बैच में जुड़ चुके हैं तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है एडवांस NCERT बैच में। इसके एनरोलमेंट शुरू हो चुके हैं, राइट। और ये कुछ समय के लिए है, जहां पर 6500 फीस जो लास्ट ईयर थी उसको हमने घटाकर 3999 यहां पर कर दिया है, राइट। और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है ias प्रीलिम्स के बैच में। मेरी क्लासेस फिर से दोबारा शुरू होने जा रही हैं, जो बीच में एक डिस्टर्बेंस हुई ऐप को लेकर, वो उस वजह से मैंने क्लासेस को अपना रोका, बाकी टीचर्स अपनी क्लास ले रहे थे, लेकिन मैं फिर उसी जोश, उसी ताजगी के साथ आपके साथ जुड़ रहा हूं और जल्दी ही जो है वो इस बैच के साथ हम जुड़ेंगे। सीसैट और प्रीलिम्स के बैच में आप अभी भी अगर नहीं जुड़ पाए हैं तो आप जुड़ जाइए। और ये एक बहुत बड़ा आंदोलन है और तमाम बच्चों को, अब जैसे बहुत से बच्चे हैं, मेरा उनसे रिक्वेस्ट है, आप जानते हैं कि किसी एक स्टूडेंट ने अभी हमने एफआईआर की आपको बताया था, तो उसने हमारे नाम से फेक आईडी बनाकर बच्चों से वहां पैसे लिए, राइट। इसी तरह एक हमने अभी चेक किया, 300 ऐसे नंबर हमें पता चले जो एग्जिस्ट ही नहीं करते और किसी कंपनी ने या किसी कॉम्पिटिटर ने उस तरह की फेक आईडी बनाकर फेक फोन नंबर से कहीं से डाटा निकाल के और उसने एडमिशन लिया। तो इस तरह की चैलेंजेस का हमें सामना आ रहा है और जानते हैं यही सबसे बड़ी चीज है, इसी डर से हमें लड़ना होता है। और एक बार दिमाग में आया कि मैंने ये क्या किया, मैं इतना सस्ता कोर्स दिया और उसके बाद भी बच्चों ने इतना अपशब्द बोला और इतनी चीजें की, लेकिन फिर एक बार खुद को लगाया कि आखिर लड़ना तो था। इसमें से कई ऐसे बच्चे निकलेंगे जो गरीबी की वजह से पढ़ नहीं पाए, इसमें से कई ऑफिसर्स निकलेंगे, कई आईपीएस ऑफिसर निकलेंगे, और आज वो नहीं तो कल वो समझेंगे कि मेरे टीचर ने मेरे लिए क्या कर दिया। वो बहुत ही बेहतरीन चीजें हैं जो आपके लिए यहां पर होती चली जाएंगी। चलिए एक और इंफॉर्मेशन दे देता हूं, नए साल पे हमारी तरफ से एक छोटी सी बधाई, तब मैं टॉपिक पे आता हूं कि जितने भी हमारे पुराने कोर्सेज हैं, चाहे वो आंसर राइटिंग हो मेरे द्वारा पढ़ाया गया हो, NCERT आंदोलन का पुराना बैच हो, एथिक्स मॉड्यूल हो, ज्योग्राफी का मैपिंग क्लास हो, सेवन स्टोरी बहुत ही प्यारी क्लास रही है, राइट। और ये सारी क्लासेस सोशल इश्यूज से लेकर इकोनॉमिक सर्वे की क्लास, और एक क्लास आप जरूर करना नीति आयोग की क्लास, नीति आयोग की क्लास मात्र पांच सौ रुपए में। ये एक ऐसी क्लास है जो यूपीएससी के लिए तुम्हारी सोच को बदल देगी, वो भी मात्र 50% के ऑफर में आपको मिल रहा है। आप कूपन कोड डाल सकते हो X M A S two zero two two, ये आपको कोड डालकर आपको यहां पर एक फ्लैट 50% डिस्काउंट मिल जाएगा। चलिए हम अपनी बात को आगे लेके चलते हैं और इस महाधमाका में तो आप जुड़ चुके होंगे। कितने ऑसम मुझे रिजल्ट मिल रहे हैं कि सर, सर ने इतने अच्छे तरीके से हमें इंग्लिश पढ़ानी शुरू कर दी कि हमें अब कठिन से कठिन शब्द याद होने लगे हैं। Let's start. तो दोस्तों आज हम बात करते हैं परीक्षा के डर को। डर लगता है? मुझे बताना, मुझे आप कमेंट बॉक्स में बताना कि एग्जाम का डर आता है, बहुत से फोबिया सा आता है। और अब मैं जो सिम्टम्स बताने जा रहा हूं, मुझे बताना कि क्या ये होने शुरू हो गए हैं जो लोग जिनको 2023 में प्रीलिम्स देना है। चलिए आप देखते हैं <coughs> कि क्या हो सकता है।
तो आज मैं चार टिप्स बताता हूं। कुछ चीजें हैं, जैसे एग्जाम आता है तो सिर्फ हम एग्जाम अकेले नहीं दे रहे होते, हमारा परिवार, हमारे रिश्तेदार, हमारा समाज, सबको एग्जाम दे रहा होता है। सबको हमसे उम्मीदें हो जाती हैं। वो जो अपने समय में नहीं कर पाए, वो जो तुम्हारे माध्यम से अपने सपनों को पूरा करना चाहते हैं, वो जिन्होंने अपना दांव लगा रखा है, वो सभी तुम्हारे साथ इस समय एग्जाम दे रहे होते हैं, उनके सपने हो रहे होते हैं। तुम अकेले नहीं इस समय मुखर्जी नगर करोल बाग में तैयारी कर रहे हो या देश के किसी हिस्से में, तुम्हारे साथ तुम्हारे माता पिता, तुम्हारा परिवार, भाई बहन, ठीक है, उस बहन जिसकी शादी नहीं हो रही है या जिसकी शादी होनी है, तुम्हारी सफलता पर ही उसके लिए अच्छा रिश्ता तय होने वाला है। अगर मैं सही हूं तो मुझे बताना कि मेरी बात तुम तक जा रही है। वो मां जिसने बहुत लंबे समय पहले सोचा था कि उसके हाथ में सोने की चूड़ियां होनी चाहिए और तुम्हारी पढ़ाई के लिए उसने सोने की चूड़ियां नहीं बनवाई, उसको उम्मीद है जिस दिन मेरा बेटा कलेक्टर बन के आएगा उसी दिन मेरा हाथ में वो चूड़ी पहनाएगा। वो पिता जो बहुत समय से अपना सेकंड हैंड स्कूटर या मोटरसाइकिल बेचने की सोच रहे थे और उसकी जगह एक अल्टो खरीदना चाहते थे ताकि पूरा परिवार एक साथ चले, तुम्हारी पढ़ाई की वजह से उन्होंने वो कार नहीं खरीदी, उन्होंने वो सपनों को रोक दिया, क्योंकि तुमने कहा कि मैं ias या आईपीएस बनना चाहता हूं और तुम्हारे सपनों के पीछे पूरे परिवार ने अपने सपनों को तिलांजलि दे दी या उसको जो है होल्ड पे रख दिया कि ये मेरा बच्चा जब कुछ बनकर आएगा, सिविल सेवा क्रॉस करेगा, तब जो है मेरे सपने पूरे होंगे। सबने रोक रखा, तो तुम अकेले एग्जाम नहीं दे रहे हो। इसीलिए जब तुम पढ़ाई करो ना तो याद रखना कि तुम्हारे कंधों पर जाने कितने लोगों के सपनों का बोझ है। तुम अकेले नहीं बात करो जो किताबों के बोझ के नीचे लक्ष्मीकांत और या विपिन चंद्रा इनका बोझ है, तुम्हारे ऊपर तो सपनों का बोझ टिका हुआ है। जिनकी जमीनें फंसी हुई हैं, पिता कह रहा है कि आज मुझे लाठी से मारा है, गांव में मेरी संपत्ति ले ली है, मुझे कल एक बच्चे ने फोन किया, लेकिन जिस दिन मेरी औलाद बनकर आएगी कलेक्टर, तुम्हें लोगों को मैं बताऊंगा कि क्या होती है पावर। तो ये सारी चीजें हमारे साथ हो रही हैं, सारी चीजें हमारे साथ चल रही हैं। तो अब वक्त है बेहतरीन करने का, अब वक्त है उन सपनों को आगे लेके जाने का। तो चलिए अब हम लोग काम करते हैं और समझते हैं कि क्या ये जो भार है वो तुम्हें इतना तो नहीं दबा रहा है कि तुम्हारे अंदर डर पैदा हो गया, तुम्हारे अंदर एक अंधकार पैदा हो गया है कि मेरा टीचर मेरे बारे में क्या सोचेगा, मेरे माता पिता क्या सोचेंगे। क्या जनवरी आते आते तुम्हारा डर बढ़ने लगा है? मैं कुछ सिम्टम्स बताता हूं, जरा बताना क्या तुम्हारे साथ होता है। क्या पसीना आने लगा है? क्या जाड़े में भी जब पेन पकड़ रहे हो तो हाथों में कुछ पसीना सा आ रहा है? क्या रात में जब तुम सोते हो तो तुम्हारे सामने फिल्म सी चलती है, ऐसा लगता है कि मैं सो रहा था या सोच रहा था, पता ही नहीं चला, पूरी रात सपने जो है वो आंखों के सामने से तैर के निकल जाए। अगर ऐसा हो रहा है तो मुझे बताते जाना। क्या कभी-कभी अचानक से अपने रिजल्ट के बारे में सोचते तुम्हारी दिल की धड़कनें बहुत तेज बढ़ जाती हैं, अचानक से एंजाइटी सी फील होने लगती है, सफोकेशन, कमरे में जो है सफोकेशन सा होने लगता है, मन करता है किसी से बात करूं, अरे तुमने क्या पढ़ लिया, तुमने क्या पढ़ लिया, तुम्हारा कितना तैयार हो गया, तुम्हारा कोर्स पूरा हुआ। क्या तुम्हारे अंदर बार-बार ये उतावलापन आता है? क्या तुम्हारा बंद कमरा जिसमें तुम बैठ के पढ़ाई कर रहे हो ज्यादा देर तुम्हें पढ़ने नहीं दे रहा है? अगर ये सारी चीजें तुम्हारे साथ हो रही हैं, निगेटिव थिंकिंग आ रही है, अरे यार फर्स्ट टाइम में तो कोई ias निकाल ही नहीं पाता, मेरा नहीं निकलेगा तो कौन सी बड़ी बात हो गई, या ये कोचिंग ठीक नहीं है, ये टीचर ठीक नहीं है, ये कोर्स ठीक नहीं है। क्या सबके बारे में सिर्फ निगेटिव बातें निकल कर आ रही हैं? अगर आ रही हैं तो तुम इस समय भय की प्रथम स्टेज का शिकार हो चुके हो। अभी फर्स्ट स्टेज कह रहा हूं, अभी सेकेंड स्टेज आनी बाकी है। तुम्हारे साथ ऐसी ऐसी चीजें होंगी, तुम्हारे लिम्स में पेन होना शुरू हो जाएगा, तुम्हारे lower back L four L five में पेन होना शुरू हो जाएगा, तुम्हारा स्पाइनल कॉर्ड में पेन होना शुरू हो जाएगा, स्पॉन्डिलाइटिस का पेन शुरू होगा, तुम्हारी क्रैम्प्स आनी शुरू हो जाएंगी, तुम्हारा डाइजेस्टिव सिस्टम थर्ड स्टेज में क्रैश होगा और फोर्थ स्टेज में तुम्हें फीवर आना की जो है वो बारंबारता शुरू हो जाएगी। और ये सब कुछ कहां से शुरू होता है? एक छोटा सा शब्द, एक छोटा सा शब्द लिखते जाना, लिखते जाना कि अप्रैल मई तक ये तुम्हारे साथ होगा, और वो होता है डर। इतनी भयानक चीज है, तुम्हारा पैरासिम्पैथेटिक नर्व हर 20-20 मिनट्स में वो एक्टिव कर देगा और तुम्हारी ब्लड सप्लाई जो है दिमाग की तरफ जाने की बजाय वो बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स में जाएगी। तुम ऐसे सामने बैठ के पढ़ रहे होगे और तुम्हें समझ में नहीं आएगा क्या लिखा हुआ है, अक्षर ऐसे आंखों के सामने से आएंगे और जाएंगे, आएंगे और जाएंगे। तुम बार-बार खुद से कहोगे अरे यार समझ में नहीं आ रहा क्या लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है। और अगर ऐसा हो रहा है तो तुम डर की एक फेज में इंटर कर चुके हो, और अगर कर चुके हो तो अब जो तरीके मैं बताने जा रहा हूं उसको अगर फॉलो नहीं करोगे तो ये डर चौथे स्टेज में आ जाएगा। और चौथे स्टेज में वो लोग जाते हैं जो लोग फॉर्म तो भरते हैं कि यूपीएससी का फॉर्म भरेंगे, लेकिन वो परीक्षा के डर की वजह से एग्जाम सेंटर नहीं जाते। 50 से 55% स्टूडेंट, जो टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट जो इस साल फॉर्म भरेंगे, वो 50 से 55% कभी सेंटर नहीं जाएंगे और वो स्टेज 4 का शिकार हो जाएंगे। तो आप क्या स्टेज 4 का शिकार होना चाहते हो? क्या तुम बिना लड़े हार मानना चाहते हो? क्या तुम बिना लड़े हार जाना चाहते हो? अगर जाना चाहते हो तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर अपने इस डर को खत्म करना चाहते हो और बिना लड़े, बिना जिद तक किए अगर तुम डरने जो है लड़ने से डर नहीं सकते तो आ जाओ, स्वागत है आप सभी का। आइए अब हम बात करते हैं इस डर से लड़ा कैसे जाए। पहला तरीका बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, और ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट इसको मिस कर जाते हैं। तुम्हें पता है ये डर कब आता है? जब तुम्हारे पास भटकने के रास्ते होते हैं। हमारा दिमाग एक दिन में छियालीस हजार से लेकर चौरासी हजार थॉट्स के बीच झूलता रहता है। अलग अलग माइंड, किसी का माइंड बहुत ज्यादा डाइवर्ट है, किसी का माइंड फोकस है, लेकिन इतने थॉट्स हमारे दिमाग में होते हैं और ये हमें हर समय इधर से उधर, इधर से उधर लेकर जाते हैं। यही मन का काम है। ये प्रकाश की गति से भी तेज चलता है, ये तुम्हें भटकाता है, क्योंकि इसी से तुम्हारा व्यक्तित्व निकल जा सकता है। जो इन थॉट्स के बीच से निकलकर अपने लक्ष्य का संधान कर ले, वही अर्जुन है, वही एकलव्य है, वही आज की दुनिया में विजेता है। तो ईश्वर ने हमें कहा है कि हमारी परीक्षा में तुम्हें भटका दूंगा, तुम्हारा शत्रु तुम्हारे दिमाग में बिठा दूंगा, इस शत्रु को मित्र बना ले गए, और इसमें तुमने इन अंधेरों में तुमने अपने लक्ष्य को देखकर अगर उसको संधान कर दिया उस लक्ष्य को साथ दिया तो तुम विजेता हो, तुम ही आज के अर्जुन हो, और यही यहां का सबसे बड़ी सीख है। तो करना क्या होगा, हमें यह नहीं पता होता कि हम ias तो बनना चाहते हैं, लेकिन ias बनने का प्लान क्या है। मैंने एक शुरुआत की, अब बताता हूं। मैंने सबसे पहले काम किया 100 डेज, 100 लेक्चर्स का मैंने एक प्री का लेक्चर शुरू किया जीएस में और सीसैट में। क्यों? मैंने देखा कि कहां से क्वेश्चन की बारंबारता सबसे ज्यादा, हॉट टॉपिक्स कौन से हैं, और मैंने उनकी एक लिस्ट बनाई और मैंने कहा कि प्रीलिम्स के बैच में ये वो 100 लेक्चर्स मैं आपको पढ़ाऊंगा जहां पर ये सारे टॉपिक कवर करूंगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कई सालों से हमने रिसर्च किया, बार-बार क्वेश्चन यहां से आ रहे हैं, हमने उसको बना डाला। अब जब स्टूडेंट उसके साथ निन्यानवे रुपए के बैच में आया तो पहली बार निन्यानवे रुपए के लिए उसको कुछ सोचना ही नहीं था। जब वो आया तो उसको वो चीजें एग्जैक्टली मिल रही है। This is known as planning. अब प्लान जैसे ही हो गया तो हमने क्या किया, इसी पर अब हम टेस्ट सीरीज लॉन्च करने जा रहे हैं। जो टॉपिक हमने पढ़ाया है जिनकी बारंबारता बहुत ज्यादा है, जहां से क्वेश्चन प्रोबेबिलिटी बहुत ज्यादा होती है, हमने अब उसी के सेगमेंट से बात कर रहे हैं। तो जैसे ही हमने सबसे पहले टॉपिक सेलेक्ट कर लिए, हमें बहुत आसानी हो गई कि हम टॉपिक के साथ-साथ हम सारी चीजों को भी प्लान कर सकते हैं। तो पूरा जो है फॉरवर्ड स्टडी मेथड और रिवर्स स्टडी मेथड दोनों के दोनों इसमें सद गए। अगर आप एक्चुअली में तैयारी करना चाहते हैं तो आप आज से प्लान करना शुरू कर दीजिए, प्रॉपर प्लान करना शुरू कर दीजिए। और प्लानिंग का मतलब होता है macro topics, macro topics and micro topics. अगर आप रियली में सक्सेस होना चाहते हैं, आप अपनी हर चीज का रिकॉर्ड रखिए, हर चीज का रिकॉर्ड करिए कि मुझे ये ये चीजें करनी है। तो मैं, आप कहते हैं जैसे हिस्ट्री मुझे पढ़ना है, साहब मैं मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ने जा रहा हूं। जो स्टूडेंट ये बोलता है मैं समझ जाता हूं इसका सिलेक्शन नहीं होना है, ये अभी तीन चार साल लगाएगा, अगर इसकी बुद्धि खुल गई तो सिलेक्शन होगा, और यही सच्चाई है। ये what is the meaning of modern history? Modern history के कई पार्ट हैं। सबसे पहले तो मैक्रो टॉपिक कि 1707 के पहले पढ़ रहा हूं, अठारह सौ सत्तावन तक पढ़ रहा हूं, मैं चार्टर एक्ट्स पढ़ रहा हूं, या माइक्रो टॉपिक यानी उसमें हेडिंग टू सब हेडिंग, ये उसका लिखा होना चाहिए, उस पर टिक होना चाहिए। जैसे आज हम निन्यानवे के बैच में जो जो पढ़ाते जा रहे हैं उसको टिक करते जा रहे हैं, देखिए ये सारे टॉपिक कवर हो गए। आपका बिलीफ सिस्टम आ रहा है। एक्चुअली में क्या होता है, प्लानिंग हमारे अंदर जो है वो एक जो घोड़ा होता है ना, तो जंगली घोड़ा हर तरफ दौड़ता है, घास मिली तो वहां रुक गया, फूल पत्ती मिली वहां रुक गया। और एक होता है वही घोड़ा जब रेस में जाता है तो दोनों तरफ उसकी पट्टी बांध दी जाती है कि तुम सिर्फ अपने ट्रैक को देखोगे और ट्रैक को देखोगे तो अपनी सारी पावर उस ट्रैक को नापने में लगा दोगे, वही घोड़ा रेस जीत जाता है, इतिहास लिखता है और उस पर करोड़ों रुपए के दांव लगाए जाते हैं। तो अगर तुम अगर जिंदगी में जीतना चाहते हो और लोग तुम पर दांव लगाना चाहते हैं, तुम्हारे माता पिता भाई बहन परिवार रिश्तेदार सबने तुम पर दांव लगाया है, इसलिए दांव लगाया कि उनको उम्मीद है कि तुम्हारे आंख के दोनों तरफ पट्टियां बंधी हैं, उनको विश्वास है कि तुम सिर्फ हर समय अपना लक्ष्य देख रहे हो, और लेकिन तुम अगर जंगली घोड़े की तरह बिहेव करोगे जो कभी इधर जा रहा है कभी उधर जा रहा है, बेलगाम घूम रहा है, कभी यहां कुछ करने लगा कभी वहां कुछ करने लगा, जिंदगी में कोई भी रेस जीत नहीं पाओगे, क्योंकि तुम नहीं, तुम्हारे पीछे बहुत से लोग आ रहे हैं जिनके कंधों पर अपने मां-बाप के सपनों का बोझ है, और उस सपने को पूरा करके वो उस कर्ज से निकलना चाहते हैं। वो अपने मां-बाप को बताना चाहते हैं कि आपने मुझ पर दांव लगाकर कुछ गलत नहीं किया, इस रेस में तुम अकेले नहीं हो, इस बात को याद रखना, इस रेस में तुम अकेले नहीं हो। तो आज से अभी भी जब भी तैयारी शुरू करो, प्लानिंग करो, प्लानिंग करो सबसे पहले अपने टॉपिक्स की, और दूसरी प्लानिंग अपने डे की। डे, मैं कब उठूंगा, मैं कब सोऊंगा, मैं कब क्या काम करूंगा, किस समय मैं पढ़ूंगा। और हमेशा तुम्हारे साथ एक चीज होनी चाहिए और वो होना चाहिए तुम्हारा टाइमर। अब तुम और समय सिर्फ दो लोग हो इस पूरी लड़ाई में। जिसने समय को नाथ लिया, जो समय का सारथी बन गया, जिंदगी में जीत उसकी हुई है, उसको कोई हराने वाला पैदा नहीं हुआ, क्योंकि समय का घोड़ा सबसे बलवान है, सबसे तेज है और सबसे बड़ा विजेता है। जिंदगी में वही लोग हारते हैं जो समय के घोड़े की पीठ से उतर जाते हैं। तो अगर जिंदगी में जीतना है तो समय के घोड़े की पीठ पर बैठना शुरू कर दो, देखो जिंदगी की रेस तुम्हारी होगी, तुम्हारी होगी। तो आज ये पहली बात जो रही, पहला जो सेगमेंट रहा वो ये रहा कि अपना स्टडी प्लान बनाएं और इसको फॉलो करें, रोज करें। आप आश्चर्य करेंगे, मेरे बच्चों को मैंने स्टडी बूस्टर एक जो है वो, अ, बैच पढ़ाया, जिसे हम लोग कहते हैं प्रोडक्टिविटी बूस्टर। एक दिन में आप आउटपुट कैसे निकालते हैं, और वो बैच 499 का था। आप कहेंगे तो आपके लिए भी 99 कर दूंगा। आप बताइए कि सर मुझे वो प्रोडक्टिविटी बूस्टर चाहिए, 5 दिन की वो क्लास, और आज बच्चे परसेंटेज में बात करते हैं कि सर मेरा परसेंटेज 67% आज दिन का रहा, 80% रहा, 60% रहा। आज की डेट में वो प्रोडक्टिविटी की बात करते हैं कि सर मेरा दिन आज कैसा रहा, और जिसने अपना दिन नाथ लिया वो तो फिर वैसे भी बहुत बलवान है। आइए बात करते हैं अगले सेगमेंट में, अपनी तैयारी रट कर नहीं सीख कर करो। मैंने कई बच्चों से पूछा, sir 15 days history, 15 days geography, 15 days economy, sir pre निकल जाएगा क्या? आपने भी ये बात पूछी होगी, आपने भी ये बात की होगी। आइए आप दूसरे सेगमेंट में बात करते हैं, अपनी तैयारी रट कर नहीं सीख कर करो। ये वो स्टूडेंट होते हैं जो एसएससी की परीक्षा, पीसीएस की परीक्षा और ias की परीक्षा में अंतर ही नहीं जानते। उनको लगता है हिस्ट्री वहां भी पढ़नी है, हिस्ट्री यहां भी पढ़नी है। वहां पानीपत का तृतीय युद्ध याद कर लिया, बोला सर यहां भी है, स्टूडेंट आते हैं NCERT की क्लास में, सर वो आपने सन नहीं लिखा है। मैंने पूछा इससे पहले कौन सा एग्जाम दिया था? बोला फलनवा जो चतुर्थ श्रेणी का जो है एग्जाम दिया था, फलनवा लोको पायलट का एग्जाम दिया था, वहां सर सन पूछा था। ये ias है, तुम देश चलाने जा रहे हो, जिले के मालिक बनने जा रहे हो, बड़ी-बड़ी परियोजनाएं तुम्हारे हिसाब से चलेंगी। अगर रटना होता तो क्लर्क की भर्ती करते ना, ias की भर्ती क्यों करते?
ias सरकार का दिमाग कहलाता है, आईपीएस प्रशासन का दिमाग कहलाता है, वो त्वरित निर्णय लेता है और दिमाग वाला रटता नहीं है, दिमाग वाला समझता है। तो अपनी पढ़ाई को आप सबसे पहले आप मेमोराइज करने की बजाय समझना शुरू करो, अपनी लाइफ से रिलेट करना शुरू करो, जो चीजें कही जा रही हैं उसको अप्लाई करना शुरू करो। पॉल्यूशन क्यों पढ़ रहे हो, शहरीकरण क्यों पढ़ रहे हो, शहर में रहते हो तो शहर को समझने के लिए तुम्हें किताब पढ़ने की जरूरत है। तुम कभी चौराहे पे नहीं निकले, तुमने पॉल्यूशन नहीं देखा, तुमने ट्रैफिक पे लगे हुए जाम को नहीं देखा, उस फंसी हुई एंबुलेंस को नहीं देखा जिसके अंदर एक मरीज मर रहा होता और लोग रास्ता नहीं देते। कौन हो तुम? शहरों में तुमने सड़क किनारे किसी दुर्घटना में लोगों को सेल्फी बनाते हुए देखा, वीडियो बनाते हुए देखा, लेकिन उसको उठाते हुए आप अस्पताल ले जाते हुए नहीं देखा तुमने। तुम्हें शहर को जानने के लिए किताब की नहीं, आँखों की जरूरत है। और आँखें तुम्हारे दिमाग में होनी चाहिए। ये आँखें तो सबके पास हैं, लेकिन ये तो मोबाइल में फंस गई हैं। एक ये आँख होती है यहाँ जो दिमाग की आँखों से देख लेता है, यूपीएससी उसका है। क्या चल रहा है मेरे देश में? क्यों एस जयशंकर ऐसी बातें कर रहे हैं? क्यों ऐसी जो है चीजें हम प्रेजेंट कर रहे हैं? क्यों पाकिस्तान को डिजायर कर रहे हैं? क्यों पाकिस्तान हमारे लोगों की हत्या कर रहा है? क्या है ये चीज? ये जब जागती हैं दिमाग की आँखें तो प्रश्न पूछती हैं। दिमाग की आँखें जब जगती हैं तो प्रश्न पूछती हैं, और जब प्रश्न पूछती हैं तो मन उसका उत्तर ढूंढ ही लेता है। यही यूपीएससी है। तो अगर जगाना है तो मन की आँखों को, अपने दिमाग की आँखों को जगा दो। दिमाग की आँखें जिस दिन तुम्हारी जग गई, तुम्हारी इंफॉर्मेशन भागते हुए तुम तक आएँगी। दिक्कत तो यह है कि तुम भी सोए हो और तुम्हारे दिमाग की आँखें भी सोई हैं। तुम तो इंतजार कर रहे हो कि कोई एक किताब खरीद के लेकर आएँगे और इसको पढ़ लेंगे और ias बन जाएँगे। बच्चा मेरे से क्वेश्चन पूछता है, सर आप तो इतने बड़े टीचर हो, कोई एक किताब नहीं बता सकते इसको पढ़कर ias निकल जाए? ऐसे ऐसे प्रश्नों का सामना मुझे करना पड़ता है। मुझे समझ में नहीं आता इसको समझाऊं, इस पर हंसूं या क्या करूँ। शिक्षा का स्तर कहाँ तक पहुँच चुका है कि तुम जिस एग्जाम को देने जा रहे हो उसके बारे में तुम बात ही नहीं करो। तो आज के बाद जब भी कोई चीज पढ़ो उसको अपने जीवन से जोड़कर पढ़ो, कभी भी नहीं भूलोगे। और पचासों एग्जाम्पल इससे पहले वीडियो में बता चुका हूँ कि जो चीज आपने कर ली वो कभी नहीं भूल सकते। साइकिल चलाना सीख गए कभी नहीं भूलोगे, चाय बनाना सीख गए कभी नहीं भूलोगे। जो चीज तुमने कर लिया, अपनी जिंदगी से जोड़ लिया, वो कभी भी आप उसको नहीं भूलोगे, याद रखना। आइए तीसरी चीज जो अब होने जा रही है, यह मैं अपने व्यक्तिगत अनुभव से तुम्हें बता सकता हूँ, तुलना, अवॉइड कंपैरिजंस। जानते हो कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनका कॉन्फिडेंस लो होता है, वो बगल वाले रूम में जाते हैं, थोड़ी थोड़ी देर पे बेचैनी होती है। आप क्या पढ़ रहे हैं भैया? कोई दो तीन साल उनका सीनियर, बताना अगर मुझे चैट बॉक्स में बताना, हाँ सर ऐसा होता है कि नहीं होता है, ठीक है। आप गए थोड़ी देर में पढ़ के, भैया क्या पढ़ रहे हैं भैया? दो तीन साल से बड़ा भोकाल टाइट किए हूँ, गमछा उमछा डाल के बढ़िया जो है वो कई बार जो है वो मेंस तक पहुँचे हुए हैं एक बार। अब उन्होंने जो है बताया, कि ऐसी ऐसी बात है। अब क्या हुआ, तुम थोड़ी थोड़ी देर में उठ के जा रहे हो, भैया आप क्या पढ़ रहे हो? बोलो अरे इस साल इकोनॉमिक्स बहुत इंपॉर्टेंट लग रहा है। अब तुम पढ़ रहे थे हिस्ट्री और अचानक से तुमने अपनी हिस्ट्री किनारे रखी और अरे यार ये दो साल से तैयारी कर रहे, इनका नहीं निकला, हमारा क्या खाक निकलेगा। ये इकोनॉमिक्स इंपॉर्टेंट कह रहे हैं, दो साल से यहां तैयारी कर रहे हैं, तीन साल हो गया इनको तैयारी करते हुए, तो इसका मतलब ये हमसे ज्यादा जानते होंगे। बताना ऐसा होता है कि नहीं होता है? तो हम भी छोड़ो यार हिस्ट्री छोड़े और इकोनॉमिक्स कर दें। फिर अपने पिताजी को फोन करते होगे, पिताजी बगल वाले भैया बहुत पढ़ने में तेज है, अट्ठारह अट्ठारह घंटा पढ़ते हैं। हाँ भैया, उनका पिताजी दरवाजा बंद रहता है, तुम कभी नहीं आज तक झांक के देखे कि वो अंदर करते क्या है, कौन सी पढ़ाई वो कर रहे हैं। पिताजी को फोन करो, पिताजी वो कह रहे थे ना दो तीन साल पहले किसी का प्री नहीं निकलता है। सर हम, भैया पिताजी हमारा तो पहला साल है। अब तुम क्या कर रहे हो, अपने संपूर्ण व्यक्तित्व को तुमने एक व्यक्ति के साथ तुलना कर दी, संपूर्ण व्यक्तित्व को तुलना, और जबकि तुम उसके बारे में जानते नहीं हो। हो सकता है कमरा बंद करके वो चैट कर रहा हो, वो आंखें खोल के जो है वो अपने सपने देख रहा हो, हो सकता है वो अपने गांव में बैठा हो मनी मन, तुम्हें पता चल रहा है क्या कर रहा है और क्या नहीं। हो सकता है वीडियो देख रहा हो, तुमसे बोल रहा है हम लेक्चर देख रहे हैं ऑनलाइन, उनका लेक्चर कुछ और ही चल रहा है, तुम्हें नहीं पता ना। लेकिन उसके दिखावे, उसकी बातों में तुमने अपने पूरे व्यक्तित्व को उसके सामने बौना कर लिया। तुम जिस ट्रैक पे चल रहे थे उस ट्रैक को सिर्फ कंपैरिजन करने की वजह से वो ट्रैक छोड़कर तुमने उसकी ट्रैक पकड़ ली। तो याद रखना, अगर तुम उसके रास्ते पर चलते हो तो वो तुम्हारा सीनियर है, वो हमेशा इस रास्ते पर आगे चलेगा और तुम पीछे चलोगे। तो जब अवसर यहां आकर खड़ा होगा, ये अवसर है, ये अवसर जब खड़ा होगा तो अवसर किसे मिलेगा इस लाइन में? जो आगे होगा वो ले जाएगा तुम्हारा अवसर, और तुम पीछे खड़े होकर अपने अवसर का इंतजार ही करते रह जाओगे और अवसर किसी के हाथ नहीं आता। तो तुम्हें यह लाइन तोड़नी होगी, तुम्हें अपने व्यक्तित्व को साधना होगा, तुम्हें खुद पर विश्वास करना होगा। जो मैंने सोचा है, मैंने चॉइस की है, मैं जाऊंगा। कितने बच्चों को मैं जानता हूं, अरे इससे आकर पूछा, ये चार साल से तैयारी कर रहा है, खर्चा नहीं निकल रहा है, एजेंट बन गया। अरे कहां पढ़ते हो? अरे वो फलनवा, इसने कहा कि अरे मैंने चैट देखा, मेरे बच्चे ने मुझे लाइव चैट भेजा, एक बड़ा इंस्टीट्यूट का बच्चा था, चैट उसने पूरी वीडियो बना के भेजी मुझे, मैं तो देख के आश्चर्यचकित हो गया, ऐसी ऐसी बातें करते। उसने ये, ये जो सीनियर लड़का था, चार साल से तैयारी करा, प्री नहीं निकला, उसने शर्त लगाई कि मेरे दो सवालों का जवाब नहीं दे पाओगे तो मेरे स्टूडेंट से कहा कि तुम छोड़ के चले जाना। इसने एक्सेप्ट कर लिया, बोला हाँ छोड़ के चले जाएंगे। और इसने दो सवाल पूछे, इसने जवाब दे दिया, और इसने दो सवाल पूछे तो ये जवाब ही नहीं दे पाया। फिर आ गया, अरे यार ias इतनी जल्दी किसी का नहीं निकलता, तो एलियंस का निकलता क्या? मेरे पास रियल जो है वो पूरे प्रमाण के साथ वो चैट है। भाई ये क्या काम करते हैं, अरे कहां पढ़ने लगे ojaank ias अकेडमी, अरे कहां ही छोटे मोटे जगह पढ़ने लगे, वो फलानवा जगह पढ़ो, वो ias तुम्हारा वहीं निकलेगा, यहां नहीं निकलता है। अच्छा तुम्हारा तो नहीं निकला, और दुनिया में ऐसा कौन सा व्यक्ति है जो अपना हित छोड़ के पहले दूसरे के बारे में बात करेगा? तुम इतने बड़े सन्यासी हो तो भगवा पहनो और निकलो, दुनिया कल्याण करो, यहां कहां बैठे हो कमरे में? और बच्चा भी नहीं सोचता है, अच्छा ऐसी बात है, बोला हाँ वहां इतना पीडीएफ देते हैं, इतना फलाना देते हैं, इतना प्रिंट आउट देते हैं। अरे प्रिंट आउट वाले लेके थोड़े जाएंगे यूपीएससी के एग्जाम देने, यहां जो होगा उसके बारे में बात करेंगे, यहां जब सोचने की ताकत पैदा होगी तब उसके बारे में बात करेंगे। बोले नहीं ऐसे ही होता है, अपना नहीं निकलना दूसरे का भी नहीं निकलने देंगे। तो इसीलिए जब भी तैयारी करो कंपैरिजन से बचो। और ये कंपैरिजन कई बार हम करते हैं, कई बार हमारे घर वाले। और देखो पिंटुआ तुम्हारे यहां था, और देखो बैंक पीओ निकाल लिया। अरे पिंटुआ का सपना बैंक पीओ था, पिंटुआ का सपना था जल्दी जल्दी शादी हो, किसी तरीके से नौकरी लगे, बढ़िया जो है वो छोकरी शादी हो। हमारा सपना नहीं है, हमारा सपना राष्ट्र है, हमारा सपना अपने समाज को बदलना है, हमारा सपना उन लोगों के लिए काम करना है। तो पिंटुआ का सपना मेरा सपना एक जैसा नहीं, तो हमारी तुलना काहे पिंटुआ से कर रहे हो भाई? पिंटुआ किसी तरह सेटल होना चाहता है, नन्हे मुन्ने बच्चों को खिलाना चाहता है, हमारा नहीं है। हमारा पूरा देश हमारा जो है प्लेग्राउंड है, हम जाएंगे, हम पूरे दुनिया में जो है हम अपना काम करेंगे। तो ये जो इंपॉर्टेंट चीज है वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, तुलना करने से बचना, तुलना करने से बचना, राइट। और अगर तुलना करते हो तो तनाव तुम्हारा है, क्योंकि सामने वाला जो बात कर रहा है उसका कोई प्रमाण उसके पास मौजूद नहीं है, उसका कोई मौजूद नहीं है प्रमाण, ठीक है। तो अपने कमरे में रहो, अपनी तैयारी को गुप्त रखो, अपने टीचर से सुझाव लो, या ऐसा व्यक्ति जिस पर तुम भरोसा कर सकते हो सिर्फ उससे बात करो कि ये मेरा ये आंसर कैसे सुधरेगा, मुझे ये पॉइंट्स नहीं समझ में आ रहा, मुझे समझा दो। प्रवचन मुझे मत दो, प्रवचन मत दो, प्रवचन करने वाले आराम से बैठे रहते हैं, मुझे पढ़ने दो। और अब चौथी बात जो अब तुम्हारे लिए बहुत मुश्किल होने जा रही है, कहने को stay positive, stay positive, be positive नहीं, बी पॉजिटिव तो कोरोना के लिए छोड़ दो, स्टे पॉजिटिव, बी पॉजिटिव क्षणिक होता है, तुमने सुना होगा ना बी पॉजिटिव, बी पॉजिटिव, ठीक है, बी पॉजिटिव नहीं, बी पॉजिटिव क्षणिक है, स्टे पॉजिटिव चैलेंज क्या है, स्टे पॉजिटिव। यहां दिमाग ऐसे चलेगा कुछ दिन बाद, ये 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 निगेटिव पॉजिटिव, यार मेरा होगा, मेरा नहीं होगा, मेरा होगा, मेरा नहीं होगा, पहली बार में नहीं होता, अरे मैंने कुछ पढ़ा नहीं। यहां कह रहा हूं स्टे पॉजिटिव, यानी सकारात्मक बने रहो। तो सकारात्मक बनने के लिए तुम्हारे पास माहौल ही नहीं है। अगल बगल वाले, अभी क्या पढ़ लिए, अरे मेरा ज्योग्राफी चल रहा है, अरे भाई साहब इस बार इकोनॉमिक्स से क्वेश्चन ज्यादा आने के चांस है। अच्छा, मतलब यूपीएससी ऐसे लोग जो राय तुम्हें देते हैं, यूपीएससी वाले कान में फूंक के जाते हैं, देखो इकोनॉमिक्स है तुम फैला दो ये बात, अरे भाई साहब इस बार हिस्ट्री से क्वेश्चन बहुत आएंगे, अरे भाई साहब ये इस तरह से भाई साहब भाई साहब करके तुम कहां पॉजिटिव रहोगे? चार छह पकड़ लेंगे, अबे यार इतना पढ़ने सिलेक्शन थोड़े ना होता है, तो हाँ फिर कैसे होता है? बोले अरे चलो बत्रा सिनेमा में मुखर्जी नगर में आ यार चाय पीते हैं, चर्चा करेंगे, विदेश नीति चर्चा करने, डिस्कशन करने से ज्ञान बढ़ता है। अच्छा तो डिस्कशन करा के वो ज्ञान बढ़ाते तुम्हारा। और डिस्कशन शुरू कहां से होता है? अच्छा हाँ विदेश मंत्री का और आ जाती जात तक, अरे जाति प्रथा का ऐसा, मतलब जो तुम्हारा रिलेवेंस नहीं है वहां तक पहुंच जाते हो। सुना है मैंने खड़े होकर डिबेट इन लोगों की, फिर बात तू तू मैं मैं तक आ जाती है।
फिर कस्मे, वादे, प्यार, वफा, वो चली गई, वो चली जाएगी, सब पे आ जाता है। दिल ना टूटे तो ias नहीं निकलता, ये सारे डायलॉग वो कहां जयशंकर वहीं रह गए, वो विदेश में छोड़ आते उनको, और ये यहां तक जो है वो पुरानी वाली नई वाली सब पे चर्चा हो जाती इनकी। और फिर लास्ट में चर्चा होती, अबे चाय ज्यादा पी गए, बिलवा कौन देगा बे, अबे पिछली बार हम दिए थे, अच्छा हम भी दिए थे, तो अब इस पे बात आ जाती है। ठीक है, तो ये चीज जो है इससे बच के रहना है। सकारात्मक बनने के लिए मैं आपको जो तरीका बताता हूं, सबसे पहले मेडिटेशन लिख लो। मेडिटेशन आप कहेंगे तो मैं दोबारा ये सीरीज शुरू कर दूंगा। नंबर वन, तुमसे बेहतरीन तुम्हें पॉजिटिव कोई नहीं कर सकता, ना कोई किताब, ना ojaank, ना कोई नहीं, नथिंग। अगर किसी को कोई अपने आप को सकारात्मक बना सकता, सिर्फ तुम। मेडिटेशन करना शुरू करो, सुबह उठते ही दस मिनट बारह मिनट निकालो और खुद से बात करो, खुद से बात करो, कहो कि मैं बेस्ट हूं, मैं यहां अपने सपनों को पूरा करने के लिए आया हूं और मैं करके रहूंगा, चाहे पूरी दुनिया मेरे खिलाफ खड़ी हो जाए। जब ये बातें रोज करोगे ना, तो तुम्हारा जो स्नायु है, तुम्हारी जो मांसपेशियां वो फड़कने लगेंगी और तुम्हारे अंदर पॉजिटिविटी आनी शुरू हो जाएगी। दूसरा, डायरी लिखने की आदत डालो। रात में सोने से पहले डायरी लिखो, लिखो आज तुमने दिन भर क्या किया, फेल हुए तो लिखो और वादा करो कि कल का दिन आज के दिन से अच्छा होगा। बस यही एक वादा कि आने वाली सुबह मेरे आज से अच्छी होगी। आज मैं एक घंटा नहीं पढ़ पाया, आज दोस्त के साथ चैट किया, देर से सो के उठा, आज मैंने योगा नहीं किया, आज मैंने मेडिटेशन नहीं किया। खुद पर बात करो कि नहीं कल मेरा दिन अच्छा होगा। और जिसने ये काम कर लिया, आज के लिए लड़ा और कल के लिए सपने देख लिए, वो बहुत आसानी से सफल हो जाएगा। डायरी लिखने की आदत डालो और हो सके तो सोने से पहले मोबाइल यूज ना करने की बजाय कुछ मोटिवेशनल एक या दो पेज ही पढ़ डालो। उन लोगों की कहानियां पढ़ो जिन्होंने संघर्ष करके अपने जीवन को बनाया, उनके बारे में पढ़ो। बहुत सी कुछ इंटरनेट पे अवेलेबल है, किताबें अवेलेबल है, जिन्होंने लड़कर कुछ अपने आप को हासिल किया, चाहे ओपरा विनफ्रे हो, चाहे भारत की कोई व्यक्ति हो, कोई भी व्यक्ति हो जिसने सफलता हासिल की, जिसको दुनिया ने कहा तुम नहीं कर पाओगे और उन्होंने लड़कर हासिल किया। ये चार चीजें अगर तुम अगर अपने आप पास कर ले तो ये चौथी चीज तो सकारात्मक बने रह पाओगे। नहीं तो जैसे जैसे फरवरी आएगी, मार्च आएगा, तुम्हारी सारी पॉजिटिविटी खत्म होती चली जाएगी। और वो दिन आएगा जब तुम स्टेज फोर में पहुंच जाओगे और कहोगे मेरे से ये नहीं हो पाएगा, बहुत मुश्किल है ये एग्जाम। तो बात याद रखना कि हमें क्या करना है, और कुछ चीजें कह रहा हूं उनको लिख लो और अपने सामने जहां पढ़ते हो वहां चिपका लो और कहो you can do it, yes I can do it. रोज अपने आप से कहो, अरे मैं ही तो आया हूं, मेरे जैसे तो लोग होते हैं और मेरे में क्या कमी है। वो दिव्यांग व्यक्ति था, उसने ias निकाल दिया, उसकी आंखें नहीं थी, वो ias है, अरे मेरे में क्या कमी है। ऊपर वाले ने मुझे पूरी तरह से साक्षात एकदम सही सलामत बनाया, अगर कोई कमी है तो सिर्फ मेरे दिमाग में, मुझे यह हासिल करना है। Don't lose hope. कभी भी टेस्ट नहीं देते, डर के मारे जानते लोग टेस्ट नहीं देते, कहीं गलत नंबर आ गया, कम नंबर आ गया तो हम डिसहार्टन नहीं हो जाएंगे। अरे तुम्हें अपने हार्ट की इतनी चिंता है, हार्ट बड़ा अजीबोगरीब होता है। दिल दो तरह के होते हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं। दिल दो तरह के होते हैं। एक, कोई भी ठोस जो ठेस लगी, कुछ भी धक्का लगा, टूट जाते हैं। वो होता है ना, सर मेरा दिल टूट गया प्यार में, सर वो छोड़ के चली गई, मेरा दिल टूट गया, मेरा दोस्त चला गया, मेरा दिल टूट गया। और एक दिल होता है जिस पर जितनी ठोकरें लगती है ना, वो मेटामॉर्फाइज हो जाता है, वो रूपांतरित हो जाता है। जैसे चूने पर जब दबाव पड़ता है तो चूना पत्थर संगमरमर में कन्वर्ट हो जाता है, कोयला हीरे में परिवर्तित हो जाता है। वो लोग अपनी सिचुएशन को मेटामॉर्फाइज करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो दूसरा दिल बनो। पहले वाले दिल को जमाना ठोकरों में रखता है, ये दिल यूँ टूटते हैं, यूँ। इस दुनिया में जहाँ पत्थर के इंसान हो, शीशे के दिलों की क्या औकात है यार। इस दुनिया में जहाँ पत्थर के इंसान हो, वहाँ शीशे के दिलों की क्या औकात है। अपने दिल को पत्थर नहीं फौलाद बना लो, दुनिया तुम्हारी हो जाएगी, क्योंकि फौलाद की चोट से जो पत्थर है वो तराशे जाते हैं। फौलाद की चोट से पत्थर तराशे जाते हैं। तुम्हें अपने दिल को पत्थर नहीं फौलाद बनाना है। और दुनिया की ठोकरों से अपने दिल को मजबूत बनाना शुरू करो। दिल को मजबूत बनाने का और कोई तरीका नहीं है। मेरी बात याद रखना, अगर आज ये मैसेज तुम तक पहुँच गया हो तो ये तुम्हारी जिंदगी का वो मैसेज है जो तुम्हारा व्यक्तित्व बना के छोड़ेगी। ये बात याद रखना। बिलीव इन योरसेल्फ। दुनिया इधर से उधर हो जाए, पूरी दुनिया का अपने आप से वादा कर लो कि इस दुनिया की सारी आबादी का निन्यानवे दशमलव नौ नौ परसेंट मेरे खिलाफ खड़ा होगा, अगर कोई मेरे साथ खड़ा होगा तो मैं स्वयं खड़ा होऊँगा, क्योंकि मैंने सपने देखे हैं, मैं पूरा करूँगा। खुद में बिलीव करना शुरू करो। You will come out with flying colours, stay confident. कोई बात नहीं है, अंधेरे हैं, होने दो, लेकिन मेरे पैर नहीं रुकेंगे। इन अंधेरों को चीरता हुआ जब मैं निकलूँगा तो विजेता कहलाऊँगा। इस अंधेरे के पार की जो दुनिया है वो मेरी दुनिया है। इस विश्वास के साथ जियो, नाउ और नेवर। जो भी प्रयास दे रहे हो उसमें अपना सब कुछ झोंक दो। आधे अधूरे मन से कुछ नहीं। आधी छोड़ सारी को धावे, आधी मिले ना सारी पावे। लगा दो अपना सब कुछ एक ही लक्ष्य के लिए, क्योंकि एक बार ये जो मिल गया तो फिर तुम वो हो जाओगे जो तुम होना चाहते हो। याद रखना, there is nothing to stop you, charge ahead. कोई तुम्हें दुनिया में रोक नहीं सकता, सिर्फ तुम्हें रोकने वाला तुम्हारे अंदर बैठा हुआ है। इसको अपने ऊपर हावी मत होने देना। और याद रखना, सपने तुम्हारे हैं, कीमत तुम चुकाओगे, जीतोगे तुम, हारोगे तुम। जिम्मेदारी लेना सीखो, और जिस दिन तुम जिम्मेदारी लेना सीख गए उसी दिन तुम व्यक्तित्व कहलाओगे। मेरी इस बात को याद रखना, यह जिंदगी बदल देने वाली बात है। और यहीं पर जो बात आती है वही तुम्हें सब कुछ बदल के रख देती है। तो चलिए 2023 में बदलाव के इस दौर में साथ बढ़ते हैं। 2023 में हम समझते हैं कि दुनिया को हम कैसे बदल सकते हैं। सिर्फ अपने लिए मत लड़ो, उनके लिए लड़ो जो तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं, उनके लिए लड़ो जो तुम्हारे सपनों में इन्वेस्ट कर रहे हैं, उनके लिए लड़ो जो अपने लिए लड़ नहीं सकते।
उनके लिए लड़ो जो अपने लिए नहीं लड़ सकते। इसी दिन तुम्हारे अंदर जो कॉन्फिडेंस आएगा वो तुम्हें बदल के रख देगा। और ऐसे लोग जब जुड़ जाएंगे तो भारत वो भारत बनेगा जो इसका गौरव रहा है। हम इसको कुछ नया नहीं दे रहे हैं, हम भारत के गौरव को कुछ नया नहीं दे रहे हैं, हम तो बस आज इतना ही प्रयास कर लें कि भारत का जो गौरवशाली इतिहास था वो लौट कर वापस आ सके, हमारे घर में बच्चियां सुरक्षित रह सके, हर पेट को खाना मिल सके और कम से कम इस सर्दी की रातों में उनके सर पे छत हो सके। हम भारतीय यही प्रण कर लें तो इतनी बड़ी शक्ति है हम कि हम सब कुछ बदल सकते हैं। अपने विजन को एक बड़ा आयाम दो, अपने पंखों को फैलाओ। तुम छोटी उड़ान के लिए नहीं बने हो, पंख तुम्हारे जितने बड़े होंगे ये आसमां तुम्हारे लिए उतना छोटा होता जाएगा। अपनी ताकत को पहचानो, अपनी पराकाष्ठा तक पहुंचो कि दुनिया का इतिहास जब लिखा जाए तो तुम्हारी पराकाष्ठाओं को लिखने के लिए शब्द कम पड़ जाएं। इस वादे के साथ, इस जज्बे के साथ आज बैठ जाओ पढ़ने और इस महामुहिम का हिस्सा बन जाओ जो हमने शुरू किया है। अरे ठोकरों में जमाना हमें क्या रखेगा, हम तो जमाने को ठोकरों में रखते हैं। इस इरादे के साथ बैठ जाओ, कोई दिक्कत नहीं। निन्यानवे रुपए है तो क्या हुआ, दुनिया को दिखा देंगे हम आ रहे हैं। और जिसको अंग्रेजी की टेंशन पड़ी है वो रवि बजाज सर के साथ आ जाए और बदल के रख दे। इंतजार नहीं, इंतजार तो हारने वालों का खेल है, लड़ने वाले जीतने वाले तो आगे बढ़कर छीन लेते हैं। तो तुम कौन हो ये तुम तय कर लो। नया साल तुम्हारा साल होना चाहिए, इस बात को याद रख लो। विदा लेता हूं और मिलता हूं निन्यानवे रुपए की क्लास में आप सभी का। जो बच्चों का अभी लॉगिन आईडी नहीं बनी है वो फोन करके अपनी लॉगिन आईडी बना लें। और बहुत कुछ गलत हो रहा है हमारे खिलाफ, इसमें सहयोग करें। कई लोगों ने जानबूझकर डेरोगेटरी कमेंट करने के लिए ही गलत नंबर दिए, कई लोगों ने लॉगिन आईडी नहीं की। सहयोग करें क्योंकि परिवर्तन बिना सहयोग के संभव नहीं है। अकेला चढ़ा भाड़ नहीं फोड़ सकता। यह देश बहुत बड़ा, इसकी समस्याएं बहुत बड़ी हैं, मिलकर लड़ना होगा, मिलकर आगे बढ़ना होगा और तुम्हें प्रशासन में पहुंचना होगा इस वादे के साथ। इस आगे बढ़ते हैं और ये साल हम इतना ही बेहतरीन बनाते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। क्लास कैसी लगी मुझे जरूर बताना कमेंट बॉक्स में, और अगर मेरे मैसेज अच्छे लगे तो लिख लो, लिख लो, अपने दिल में उतार लो, दिमाग की गहराइयों में जाने दो और व्यक्तित्व ऐसा बना लो। बस यही वादा करो मुझसे, बस यही वादा करो मुझसे।